बागवान भाइयों, आज काफ़ी लंबे समय के बाद बागवानी की बातें लेके मैं आप लोगों के मध्य उपस्थित हुआ हूँ। जैसा कि आप सभी को विदित ही है कि जो दिसंबर का महीना या नवंबर आखिरी का महीना जो हमारे बीच आ चुका है तो इस समय में बहुत ही ऐसे महत्वपूर्ण कार्य है जो हमें अपने बगीचों से संबंधित करने होते हैं। अपने बगीचों का रख रखाव, कौन सी डिजीज़ मैनेजमेंट के लिए हम अभी कार्य कर सकते हैं तो इन सभी चीज़ों के लिए ये उपयुक्त समय है। इस वक्त प्लांट ऑलमोस्ट डोरमेसी में जा चुका है। तो जो सर्दी के काम है, वो शुरू हो चुके अब। सबसे पहले तो बागवान भाइयों, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा, जो अभी का वक्त है वो बहुत ही क्रिटिकल वक्त होता है। यहाँ पर मैं आप लोगों से पहले एक अपील करना चाहूँगा कि जो आजकल का मौसम है, आजकल आप देखेंगे बहुत अच्छा मौसम है आ, हमारे सुबह शाम बहुत ही ज़्यादा ठंड है और काफ़ी अच्छा अभी तक मॉइस्चर रिटेन हुआ है हमारी सॉइल में और उम्मीद कर रहे हैं कि सर्दी अच्छी बरसेगी। तो बागवान भाइयों, आजकल कुछ एक ऐसे शरारती तत्व जो हमारे समाज में मिलते हैं, उनकी तादाद बहुत कम है। आप देखेंगे आग लगाने का कार्य आजकल अब शुरू होने वाला है। मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग जागृत होए और अपने पड़ोसियों को, अपने लोगों को ज़रूर जागृत करें कि आग ना लगाए, जंगलों को ना जलाए, क्योंकि इतना अच्छा इन्वायरमेंट इस साल काफ़ी समय के बाद हमें मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं इसमें गर्माहट पैदा होगी, जिससे हमारी सर्दी की जो बर्फ़बारी है वो कम होगी। हमारी जीविका का मुख्य साधन हॉर्टिकल्चर में बागवानी सेब का कार्य है। तो अगर इस बागवानी को ज़िंदा रखना है हमें, तो हमें क्लाइमेट चेंज को डीपली ऑब्जर्व करना पड़ेगा और उस पर कार्य करना पड़ेगा। अपने छिट्टों को pruning का कार्य होने वाला है सर्दी में, अब अपने छिट्टों को जलाने के बजाय उसको डिकम्पोस्ट करें ताकि इन्वायरमेंट हमारा बचा रहे और उससे एक अच्छी खाद आप तैयार कर सकते हैं। तो बागवान भाइयों, आजकल बहुत सारे क्वेश्चन थे जो मेरे पास आ रहे थे। आज आपको मैं बहुत ही महत्वपूर्ण छोटी-छोटी जानकारियाँ देने के लिए उपस्थित हुआ हूँ।
सबसे पहले तो जो एक क्वेश्चन ज़्यादा ट्रोल हो रहा है आजकल के जो हमारा टीएसओ है हमारा विंटर ऑयल है, उसको किस रेशो से और कब करने का सही समय है। तो बागवान भाइयों, आपको मैं बताना चाहूँगा, बहुत सारे बागवान जिनके स्केल की प्रॉब्लम ज़्यादा है या आपके वुलियाफिड की प्रॉब्लम ज़्यादा है तो बागवान भाइयों, आप लोगों के लिए जो दिसंबर का मंथ है वो बहुत ही उपयुक्त हो जाएगा कि ख़ास तौर पर लोअर मिडल हाइट में आप यहाँ पर दिसंबर वक्त महीने में टीएसओ की spray कर सकते हैं लगभग सात लीटर दो सौ लीटर पानी में डाल के। और इसके साथ आप insecticide भी ऐड कर सकते हैं कि अगर आपके वुलियाफिड की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा थी तो आप इसमें क्लोरोफोरोफॉइस टाइप 400 सौ एम एल दो सौ लीटर पानी में spray कर सकते हैं। बागवान भाइयों, इसके साथ ही बहुत सारी जगह जहाँ मैं विज़िट करी है या मुझे फ़ोटोग्राफ्स के माध्यम से या सोशल मीडिया के माध्यम से जानकारी मिली है, स्कैब ने इस इस साल बहुत ज़्यादा डैमेज करा। उससे पहले मैं एक खुशखबरी आपको देना चाहूँगा। आज आज ही मुझे सोशल मीडिया के माध्यम से पता लगा कि जो हमारे हिमाचल प्रदेश की आर्थिकी है उसमें एक उछाल आया है और जो सेब का कारोबार है इस वर्ष लगभग इक्यावन सौ करोड़ के आसपास का कारोबार हमने किया है। पाँच हज़ार करोड़ की जो पैंतालीस सौ पाँच हज़ार करोड़ की जो इंडस्ट्री थी, इस इस साल हमने सबसे ज़्यादा जीडीपी में योगदान दिया, हमारी आर्थिकी सुदृढ़ हुई। इसके लिए आप सभी लोग बधाई के पात्र हैं। इसका क्लियर कट जवाब है कि हमारी इंडस्ट्री ग्रो कर रही है और इसमें अवेयरनेस आ रही है और जैसे जैसे लोग प्रोग्रेसिव हो रहे हैं, हर आदमी ऑर्चर्ड में काम कर रहा है, तो कहीं ना कहीं इन सारी चीज़ों पे इम्पैक्ट तो दिखना था। आपने अपनी सॉइल मैनेजमेंट सुधार दी, आपने अपनी pruning ट्रेनिंग सिखा दी, सुधार दी, तो ये सारा सीख के हुआ है और हमारी इंडस्ट्री अच्छे की ओर जा रही है। अब हमें क्वालिटी की ओर जाना पड़ेगा, प्रोडक्शन और इंक्रीज करनी पड़ेगी। तो इसी संदर्भ में हम रेगुलरली काम करते रहते हैं, आप और हम सब मिलके काम करते हैं। तो बागवान भाइयों, जो मेरा विषय था अभी जो स्कैब का, मैं उत्तराखंड गया था तो वहाँ काफ़ी ज़्यादा स्कैब थी। कश्मीर कश्मीर में तो ऑलरेडी बहुत होती है और हमारे किन्नौर में इस साल बहुत ज़्यादा स्कैब थी और हमारे सराउंड में भी काफ़ी हमने देखने को मिली। तो बागवान भाइयों, अगर आपने स्कैब को कंट्रोल करना है तो आपको एक चीज़ ध्यान रखनी पड़ेगी, जो ये मैनेजमेंट होगी। एक क्वेश्चन आया रितेश जी का कि pruning से पहले करनी टीएसओ की बाद में। तो तो आप लोगों की जानकारी के लिए मैं बताना चाहूँगा, अगर हो सके तो pruning से आप इसको पहले कीजिए और एक महीने के बाद आपके जनवरी लगभग में आपकी pruning शुरू हो जाएगी। तो हो सके तो पहले कर दीजिए। अगर बहुत सारे बागवान ऐसे जो सर्दी में हाइट्स में होते हैं और वहाँ बर्फ़ से पौधे टूटने का ज़्यादा खतरा रहता है तो आप लोगों को उसके बाद भी आप कर सकते हैं, मगर उस शर्त के आधार पे कि जो आपके छिट्टियाँ गिरेगी नीचे, जो वेजिटेटिव ग्रोथ आप pruning कर से कट करेंगे, उसको आप डिकम्पोस्ट करें। उसको एक गड्ढे के अंदर डाल के या ऊपर से यूरिया डाल के या वेस्ट डिकम्पोजर अवेलेबल इजीली मिल जाते हैं आजकल मार्केट में, तो आप उससे एक अच्छी खाद बना सकते हैं, मगर डिकम्पोस्ट करना बहुत ही ज़रूरी है। टीएसओ का एसओ अनु शर्मा जी, एसओ आपका समर ऑयल है, टीएसओ आपका विंटर ऑयल है। एसओ आप आगे जब आपके हाफ इंच ग्रीन आ जाएगी तो चार लीटर का डोज और अपने पीनट साइज के आसपास आप जब फ्रूटिंग होगी तो दो लीटर का वो एसओ है, रिफाइंड है ज़्यादा। मगर बहुत सारी जगह ये देखा गया कि अभी के टीएसओ करके आपको आगे एक जब आप मार्च में फ्लावरिंग आगे की यूनिफॉर्म फ्लावरिंग्स आती है और जो आज सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जब से हमारी स्पर वैरायटी ज़्यादा आई है और ये बेंडिंग प्रैक्टिस जब से चली है तो आपने देखा होगा कि हमारे स्केल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो चुकी है इस वक्त। तो जब स्केल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो चुकी है तो हमें अभी से अपनी तैयारियां करनी होगी। तो।